ये कहानी एक ऐसे लड़के की उपर आधारित है जिसे एक फौजी की पत्नी से प्यार हो जाता है और फिर उस फौजी के मरने के बाद वो दोनों एक दूसरे के नसदीक आने लगते हैं अब इसके बाद उन दोनों की बीच में आगे क्या क्या होता है ये हम आज की इस explanation में द पर खेल रहा होता है इसी दोरान उनकी नजर एक सिपाही पर पढ़ती है जो कि अपनी पत्नी पनोती के साथ एक घर में रहता था फिर जब हर्मन पनोती को देखता है तो वो एक बावली गांड की तरह उसके प्यार में पागल हो जाता है वो उसके पती की जगा खुद को इमेजन करने लगता है जो कि पनोती की दबा कर ले रहा है और उस दिन के बाद से वो हर वक सिर्फ पनोती के बारे में ही सोसता रहता है फिर एक दिन वो पनोती को फिर से देखता है जो कि अपने पती को गुडबाई बोलने आई थी क्योंकि उसका पती वार में लड़ने जा रहा था अब ये देखकर हर्मन और भी ज़दा खुश हो जाता है क्योंकि ये पनोती पूरी तरह अकेली थी और उसके पास सिर्फ यही मौका था उसके साथ गचा गच करने का इसके बाद हम देखते हैं कि इन तीनों चूतियों के अंदर हवस की आग भड़कती जा रही और ये तीनों जल्दी से जल्दी बड़े होना चाते थे ताकि वो किसी की प्यार इसी तितली को चमकादर बना सके इसलिए गंड़ फकीर अपने घर से गचा गच की किताब चुरा कर लाता था जिसको पढ़कर वो तीनों रोज अपनी हाध गाड़ी चलाय करते थे फिर ए जिसको सुनकर हर्मन घबरा जाता है और अपनी गांड उठाकर वाँ से भाग जाता है अब हर्मन अपने दोस्तों के इस मजाक से खुश नहीं था जिस वरे से उसके और पाइथन पैनिस के बीच लड़ाई हो जाती है अब देखते ही देखते उन दोनों की लड़ाई बढ जाती है जिस वरे से पाइथन पैनिस और गंड फकीर हर्मन को वहीं छोड़कर वाँ से चले जाते हैं फिर शाम को जब हर्मन बजार में भटक रहा होता है तब ही वह वहाँ पर पनोती को देखता है जिसको सामान उठाने में प्रॉबलम हो रही थी अब मौका पाकर हर्मन पनोती के बास जाता है और उसकी मदद करता है फिर वो उसका सामान उठा कर उसके घर तक ले जाता है जहां पर पनोती उसे थेंक्यू बोलने के लिए उसके लिए कॉफी बनाती है इसके बाद वो हर्मन से उसके बार में पूछने लगती है जिस पर वो बताता है कि मैं स्क पूटी बाते बोलने लगता है जिससे की पनौती को लगे की हर्मन कोई बच्चा नहीं है फिर उसके घर से बाहर आने पर उसे उसके चूतिये दोस्त मिलते हैं जो उसे कहते हैं कि हमने तीन लड़कियों का जुगार कर लिया है और आज रात को हम उनके साथ मूवी देखने जाएंगे फिर उसी रात वो तीनो भाई जन की मूवी देखने जाते हैं और वहाँ पर वो तीनो लड़किया भी पहुँच जाती हैं तब ही उन लड़कियों को देखकर गंड फकीर आचाना घबरा जाता है और वो डर कर वहाँ से भाग जाता है अब वहाँ पर ये दोनो ही बचे थे इसलिए उन तीनो लड़कियों में से एक लड़की की पिछवाड़े पर लात मार कर उसे बगा दिया जाता है और बाकी बची वी दोनो लड़कियां हर्मन और पाइथन पैनिस के साथ मूवी देखने अंदर चली जाती है वहीं हर्मन जब अंदर जा रहा होता है तब ही वहाँ पर उसे पनोती मिलती है जो उससे कुछ जरूरी काम करवाने के लिए अगले दिन उसे अपने घर पर बुलाती है अब दोस्तों आप खुदी समझ जाओ कि ये जरूरी काम क्या होगा अगले दिन हर्मन नहा दोकर सीधा पनोती के घर पहुँच जाता है य जा खोल उसका दूद पी गए पूरा गंड बेदक आया और उसका दाम बोल दिया वो कुछ कहे उससे पहले उसका नाडा खोल दिया गंड बेदक की हरकते बहुत गंदी थी अगले ही पल उसके हाथ में उसकी कच्छी थी बैड पर चादर रंग भी रंगी थी कुछी पलों में वो पूरी नंगी थी गंड बेदक के पास ना आई पिल ना निरोध था उसके मन में बस इसी बात का विरोध था वो डरती रही और करती रही करने से पहले वो जितना खिल-खिला रही थी बैट पर वो उतना ही चिला रही थी गंड बेदक उसकी हूथ की वादियों में खो अब यह सुनकर पनोती मुस्कुराने लगती है और वो हर्मन के माथे पर एक किस करती है अब यहाँ पर हर्मन पनोती से प्यार करने लग गया था लेकिन पाइथन पैनिस का ध्यान तो सिर्फ एक ही चीज पर था और वो हर्मन को भी यही एडवाइस देता है कि उसे जल्दी स जल्दी पनोती के साथ घचागच कर लेना चाहिए इसके साथ ही वो हर्मन को ये भी बताता है कि आज रद हम उन दोनों लड़कियों को बीच पर ले जाने वाले हैं और वहाँ पर हम सब मिलकर पार्टी करेंगे फिर रात को पाइथन पैनिस अपनी बंदी पिंकी के साथ घचागच करने के लिए जंगलों के बीच में चला जाता है और वहीं हर्मन दूसरी लड़की चिंकी के साथ बीच पर बैठा हुआ बाते कर रहा होता है यहाँ पर इस लड़की को पता नहीं था कि पाइथन पैनिस उसकी दोस्त के साथ क्या कर रहा है लेकिन जब उसे इस बात का पता चलता है कि इन दोनों ने उसे यहाँ पर बजाने के लिए बुलाया है तो चिंकी तुरंत अपना पिछवडा उठा कर वहां से भाग जाती है अब हर्मन पूरी रात उसी बीच पर अकेला गूमता रहता है और फिर सुबह होते ही वो पनोती से मिलने उसके घर चला जाता है वहां जाकर वो देखता है कि पनोती किसी को चिठी लिख रही होती है हर्मन उसे पूछता है कि अगर आज रात को मैं तुमारे घर पर आऊं तो तुमें कोई प्रॉबलम तो नहीं होगी जिस पर पनोती बोलती है कि नहीं बलकि मुझे तो अच्छा लगेगा कि तुम मुझसे मिलने आऊगे फिर शाम को हर्मन तयार होकर पनोती की घर की तरफ निकली रहा था तब ही उसे रास्ते में पाइथन पैनिस मिलता है जो उसे बताता है कि उसका और उसकी गल्फेंट पिंकी का ब्रेक अप हो गया और वो उसे छोड़कर शेहर चली गई लेकिन हर्मन अब मर्द बन चुका था इसलिए वो उसकी फालतुबातों पर ध्यान नी देता अब ये देखकर पाइथन पैनिस गुस्सा हो जाता है और वो हर्मन से जगड़ा करके वाँ से चला जाता है इसके बाद जब हर्मन पनोती के घर पर पहुँचता है तो वो देखता है कि उसके घर में कोई नहीं है और हर तरफ सन्नाटा है हर्मन जब वहाँ पर उसे ढूंड़ने लगता है तो उसे वहाँ पड़े वे एक टेलिग्रम से पता चलता है कि पनोती का पती वोर में शहीद हो गया है अब वो उस टेलिग्रम को पड़ी रहा होता है कि तभी कमरे से पनोती बाहर आती है जो की रो रही थी अब हर्मन उसे वहीं खड़े रोता हुआ देख रहा था और तबी वो उसे कहते है कि वो उसके दर्द को समझ सकता है इसके बाद पनोती म्यूजिक प्लेयर से म्यूजिक चलाती है और हर्मन को उसके साथ डांस करने को कहती है डांस करते वे हर्मन उसे संभालने लगता है और तबी पनोती उसके नजदी काकर उसे किस करने लगती है कुछ देर बाद पनोती हर्मन को अपने कमरे में ले जाती है जहां पर वो दोनों पूरी रद गचा-गच मचाते हैं लेकिन इसके बाद भी पनोती को कुछ अच्छा मैसूस नहीं हो रहा था इसलिए वो चुपचा बुटकर उस कमरे से बाहर चली जाती है वही हर्मन भी उसकी फीलिंग समझ पा रहा था इसलिए वो भी वहां से अपने घर जाने लगता है फिर जाने से पहले पनोती उसे गुड़नाइट बोलती है और हर्मन भी उसे गुड़नाइट बोलकर वहां से चला जाता है और ये शायद आखरी बार था जब हर्मन ने पनोती से बात करी क्योंकि इसके बाद से पनोती उसे फिर कभी नहीं मिली फिर अगली सुबह हर्मन के पास पाइधन पैनिस आता है और वो दोनों आपस में बात करके अपना जगड़ा खत्म करते हैं इसके बाद हर्मन वहां से उठकर पनोती के घर की तरफ निकल जाता है और वहां पर उसे पता चलता है कि पनोती ये आइलेंड छोड़ कर पिछली राती चली गई है और जाते जाते वो अपने पीछे एक नोट छोड़ गई है जिस पर हर्मन का नाम लिखा था फिर हर्मन उस नोट को लेकर वहीं बैढ़ जाता है और उसे पढ़ने लगता है उसमें पनोती ने लिखा था कि उसे ये आइलेंड छोड़ कर अपने घर जाना पड़ेगा क्योंकि अब उसे बहुत से अधूरे काम पूरे करने हैं साथ ही उसने ये भी लिखा कि उसे उम्मीद है कि वो उन दोनों की बीच में हुई उन चीजों को समझेगा और उन्हें गलत नहीं मानेगा वो हर्मन को हमेशा याद रखेगी और उम्मीद करती है कि वो भी हमेशा खुश रहेगा अब ये बाते पड़कर हर्मन उस दिन के बाद से हमेशा ही पनोती को याद करता था और उस दि दोस्तों आपको ये explanation कैसी लगी मुझे नीचे comment करके जरूर बताना और अगर आप ऐसे ही और वीडियोज देखना चाते हैं तो इस वीडियो को like करके मेरे चैनल को subscribe जरूर करना मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई